Hello everyone, welcome to Prepp IAS. Prepp IAS पे आप सबका स्वागत है। I hope आप लोगों ने दिवाली अच्छे से मनाई होगी और ये जो दिवाली की तीन चार दिन की छुट्टियाँ मिली हैं आपको, आपको जो टारगेट्स दिए थे वो भी आपने पूरे किए होंगे और साथ में एंजॉय भी किया होगा। क्योंकि देखिए कई बार थोड़ा सा ब्रेक लेना भी ज़रूरी होता है प्रिपरेशन में, क्योंकि कई बार हम लोग जो है सेचुरेट हो जाते हैं पढ़ते पढ़ते। और अब आप नोटिस भी करोगे देखना कि जो है थोड़े ब्रेक के बाद आपको पढ़ाई में ज़्यादा इंटरेस्ट लगेगा और साथ में आपकी इफिशियंसी भी बढ़ जाएगी। नाउ आज daily guidance में हम स्टार्ट करेंगे art and culture का डे वन का टारगेट। अगेन जो लोग नए हैं और पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं और सोच रहे हैं what is this initiative all about, देखिए बेसिकली इस इनिशिएटिव के अंदर हम आपको डेली जो है टारगेट्स देते हैं और आपको बताते हैं कि उन टारगेट्स को किस तरीके से, किस अप्रोच से कवर करना है, ताकि एक गाइडेड मैनर में आपका पूरा का पूरा syllabus कवर हो। और ये टारगेट्स आपको मंडे टू फ्राइडे दिए जाते हैं and Saturdays and Sundays, Saturday and Sundays आपके पास होता है अपने रिवीजन के लिए, बैकलॉग क्लियर करने के लिए और मॉक टेस्ट देने के लिए, राइट। सो चलिए स्टार्ट करते हैं art and culture के टारगेट्स के साथ। Now since it is day one, तो पहले थोड़ा सा ट्रेंड देख लेते हैं टू अंडरस्टैंड कि इसका कितना वेटेज है और इसमें किन चीज़ों पे फोकस करना है और क्या सोर्स रहेगी। सो ऑलरेडी जैसे मैंने बता रखा है कि इसका मेन सोर्स जो, पहले तो सोर्स की बात कर लेते हैं हम। तो if I talk about source, तो सबसे पहला जो मेन सोर्स है आपका वो हो जाएगा क्लास इलेवेंथ की फाइन आर्ट्स की एनसीईआरटी, ठीक है, फाइन आर्ट्स की एनसीईआरटी, ओके। एंड सेकंड जो सोर्स होगा जिसको हम पूरा नहीं कवर करेंगे बट जिसमें सिलेक्टेड टॉपिक्स कवर करेंगे, वो होगा art and culture की बुक बाय नितिन सिंघानिया, ठीक है। तो अगेन इसको हम पूरा नहीं कवर करेंगे। Now I will also tell you what is the reason why हम इसको पूरा end to end cover to cover page नहीं पढ़ रहे, राइट, वो भी मैं आपको बताऊंगा। बट पहले अगर आप ट्रेंड देखो तो चार पाँच चार तीन चार, मतलब ऑन एन एवरेज चार क्वेश्चन आए। But now don't get you know confuse by this. आप एक्चुअली जब क्वेश्चन देखोगे you will realise ये जो क्वेश्चन है ये प्योर art and culture के क्वेश्चन नहीं है। अगर इनमें हम ढूंढें तो दो या you know दो या तीन क्वेश्चन जो होंगे मेनली वो प्योर art and culture के होंगे। बाकी एक आधा क्वेश्चन या तो आपका कुछ current affair related art and culture होगा उससे आया होगा, या फिर कहीं ना कहीं एंशिएंट हिस्ट्री में कुछ रिलेटेड चीज होगी उसके ऊपर होगा, रिलीजन फिलोसफी इससे रिलेटेड चीज होगी उसके ऊपर होगा, right. So again pure art and culture के क्वेश्चन नहीं है इसमें, ये सारे के सारे दो या तीन pure and art, art and culture के क्वेश्चन होते हैं आपके। एंड अगर मैं आपको बताऊं कि ये जो क्वेश्चन मेनली जो है इसमें होते हैं वो अगर आप ये जो जो ऑलरेडी हमने you know ancient history medieval history के लिए कवर किया है और साथ में ये क्लास इलेवन के फाइन आर्ट्स के NCERT this covers around 80% जो आपके क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है, 80% के अराउंड ये कवर कर लेता है। तो for that additional 20% you know पूरी की पूरी नितिन सिंघानिया पढ़ने की जरूरत नहीं है। We need to focus only on the selected topics. In fact आप खुद चाहे तो जाके question, I would strongly recommend, आप खुद जाओ क्वेश्चंस देखो प्रीवियस ईयर इसके क्वेश्चंस में देखो कि कौन से टॉपिक से आए हैं। तो जब भी, भी हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं तो how to analyse P Y Q, so let me tell you how you analyse P Y Qs. जब पी वाई क्यूज एनालाइज करते हैं तो सबसे पहले देखते हैं कि कौन से टॉपिक से आए हैं वो। अगर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट देखते हो और फिर टॉपिक देखते हो आप, सब्जेक्ट एंड टॉपिक। दूसरा आप देखते हो कि उस क्वेश्चन का नेचर क्या है, is that question conceptual, is that question fact based. अगर art and culture की बात करें ज़्यादातर क्वेश्चन फैक्ट बेस्ड ही होते हैं, कॉन्सेप्चुअल रेयरली इससे आते हैं। सो यहाँ पे, अ, you know आपका खुद का एक जो है नोट्स होना, जो है कंसाइज क्रिस्प नोट्स होना, या फिर आप जो है जो भी बुक पढ़ते हो उसमें हाईलाइट करना बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है फ्रॉम रिवीजन पर्सपेक्टिव। इवन आपको मेंस के भी क्वेश्चन करने होंगे अगर आप देखोगे पी वाई क्यूज, अगर उसको भी करना है तो वहाँ पे आपको एग्जाम्पल्स वगैरह देने होंगे, उसके लिए भी आपको फैक्ट्स एंड एग्जाम्पल्स फैक्ट्स चाहिए, ठीक है। सो दैट्स वाई नेचर अगर मैं बोलूँ art and culture का ओवरऑल अगर मैं बोलूँ तो नेचर ऑफ क्वेश्चंस इसमें most almost all questions are factual, और क्योंकि फैक्चुअल है तो यहाँ पे आपको जो है अच्छे क्रिस्प नोट्स चाहिए होंगे। नाउ अगेन रिमेंबर दिस, आपको बहुत सारे फैक्ट्स नहीं लिखने, जो मेजर चीज़ें हैं, मेजर टॉपिक्स हैं, उन पे फोकस करके जो है आपको आगे बढ़ना है। और वो नोट्स ऐसे होने चाहिए जो you know हर एक चैप्टर के लिए, again the fundamental rule is एक पेज आगे पीछे हर एक चैप्टर के लिए। यहाँ पे हम चैप्टर्स कवर करेंगे, हर एक चैप्टर के लिए वन पेज नोट आगे और पीछे। उसमें सिंपली जो वहाँ पे आप इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़ते हो, इंपॉर्टेंट यू नो कुछ यू नो डेवलपमेंट हुआ है या कोई चीज़ कोई लोकेशन पढ़ते हो ancient you know art and culture के रिस्पेक्ट में, या फिर कुछ भी जो है एस्पेक्ट आप पढ़ते हो इंपॉर्टेंट, यू नो अगर रिलीजन है तो बुद्धिज्म से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस या रिचुअल या कस्टम पढ़ते हो या ट्रेडिशन पढ़ते हो, कोई थिएटर का आर्ट फॉर्म पढ़ते हो, तो मोस्टली जो क्वेश्चंस के नेचर देखो फैक्चुअल है। और एक वन पेज पे आपको ये जो है फैक्चुअल नोट्स जो है हर एक चैप्टर के लिए one page, so one page for each chapter चाहिए for prelims as well as mains में। इनफैक्ट मेंस में अगर वेटेज देखें हम तो मेंस में वन और टू, इस बार, uh, you know तीन क्वेश्चन के अराउंड आ गए, but again mostly two questions के अराउंड आपका आता है, ठीक है। और वो टू क्वेश्चंस भी you know it is totally unpredictable, so इसीलिए we should stick to limited sources. कोशिश करें कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करें, उसके अच्छे नोट्स बना लें, राइट, सो दैट उस चीज़ से आपको क्वेश्चन आए तो your aim should be to do it hundred percent. और उसके बाहर क्वेश्चन आता है तो उसके बाहर का क्वेश्चन ऐसा होता है जो नितिन सिंघानिया से भी नहीं कवर होगा, आप कितना भी सर्च करके पढ़ दो उससे भी नहीं कवर होता, ठीक है।
तो दिस इज़ दी अप्रोच जो आपकी होनी चाहिए। आपको इन्हीं बुक्स पे फोकस करना है। I will be telling you chapters, हर एक चैप्टर का वन पेज नोट होना चाहिए आपके पास। आर्ट एंड और नितिन सिंघानिया कवर टू कवर नहीं पढ़नी। अगेन इसमें इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हम कवर करेंगे, उसमें जो है आप चीज़ें हाईलाइट कर सकते हो और you could make your own notes, ठीक है। और इसके अलावा जो है मेनली जब आप पी वाई क्यूज जरूर देखो हर एक टॉपिक से, you will get a very good idea. So I would strongly recommend कि पी वाई क्यूज देखो, ठीक है, क्योंकि इसमें art and culture में रिमेंबर प्योरली जो है, uh, you know art and culture मतलब, uh, you know सिंपली कि कोई डांस फॉर्म आपसे पूछ लिया तो आप पिछले सारे टाइम का वो देखोगे questions, there are hardly any question जहाँ पे आपको प्योरली डांस फॉर्म एक पूछ लिया या प्योरली एक पेंटिंग फॉर्म पूछ लिया, ठीक है। टेम्पल आर्किटेक्चर में हालाँकि एक दो क्वेश्चन आए, बट अगेन कहीं ना कहीं वो लोकेशन को लेके आते हैं, तो वो कई बार आपका एंशिएंट हिस्ट्री में जो आपने एन सी ई आर टीज पढ़ी हैं एंशिएंट हिस्ट्री में, राइट, अगर आर्किटेक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, एंशिएंट हिस्ट्री की एन सी ई आर टीज या मिडिवल हिस्ट्री की एन सी ई आर टीज पढ़ी है, वहाँ से ज़्यादा पॉसिबिलिटी है उनके होने की। इसीलिए रिमेंबर दिस, अगर आप art and culture में Nitin Singhania cover to cover पढ़ने जाओगे आपका बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और इतना एफर्ट डालने के बाद आउटपुट उतना नहीं मिलेगा। रादर आप लिमिटेड वे में, फोकस्ड वे में जो यहाँ पे बताया जा रहा है वो लिमिटेड चैप्टर्स करो नितिन सिंघानिया के, क्लास इलेवन की फाइन आर्ट्स एनसीईआरटी करो, आपका कम टाइम लगेगा। जो एडिशनल टाइम आपके पास पाँच से दस दिन बचेगा, utilize it to revise ancient, medieval and art and culture, ठीक है, that is a much better approach. Now ये तो हो गई हमारे अप्रोच की बात। अब let's go on to the target. So ये है इंट्रोडक्शन टू इंडियन आर्ट, ठीक है, क्लास इलेवंथ की फाइन आर्ट्स की एनसीईआरटी है, आप एनसीईआरटी की वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हो चैप्टर को, ठीक है। पार्ट वन ही पे हमें फोकस करना है, पार्ट टू में मेनली पेंटिंग्स दी हुई है, अगेन वो वाला पार्ट हम कहीं ना कहीं नितिन सिंघानिया से कवर करेंगे, ठीक है। तो again prehistoric rock paintings, art of Indus Valley and arts of Mauryan period. Now you will you know realise ये तीन चैप्टर आपको करने हैं। अब आप बोलोगे सर तीन चैप्टर एक दिन में कैसे? यू विल रियलाइज काफ़ी चीज़ें आपने जो एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ी है, पर्टिकुलरली इंडस वैली के केस में, मौर्यन के केस में, राइट, वहाँ पे जब हमने यू नो हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा था या फिर मौर्यन पीरियड के बारे में पढ़ा था, काफ़ी चीज़ें यहाँ पे रिपीट होंगी। And again remember, make one page front and back, one page front and back notes for each chapter. और याद रखिए वन पेज ही होना चाहिए। कई बार क्या होता है नोट्स बनाने के चक्कर में चैप्टर जितने पेजेस का होता है उतने पेजेस का ही नोट बन जाता है। इट इज़ ऑलवेज एडवाइजेबल कि आप अगर अपने आप को वन पेज पे लिमिट करने का सोचोगे, यू विल देन थिंक कि क्या, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है और क्या चीज़ नहीं है, you will focus on that. Now coming on to the additional targets जो आपकी करंट अफेयर्स की मैगजीन अगस्त की चल रही थी, आई होप आपने जी एस टू वाला पूरा पोर्शन कवर किया होगा, right. Now we will be moving on to international relations. यहाँ पे आपको जो है यू नो अगेन आपको अपना देखो जो ये मैगजीन है, इसका जो हमारी वाली मैगजीन है, इसका जो है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें हमने क्लियरली हाईलाइट कर रखा है कि कौन सी चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज़ें कम इंपॉर्टेंट है। Please focus on those things जो हाई प्रायोरिटी या मीडियम हो, राइट। मीडियम में आप हाई प्रायोरिटी वाली सारी चीज़ें करनी है आपको, मीडियम में आप अपना जजमेंट यूज़ करो एंड लो प्रायोरिटी वाली चीज़ें आप छोड़ सकते हो बिकॉज वहाँ से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी कम है, ठीक है। ऑलवेज रिमेंबर, कितना इनपुट डालोगे उसका कितना आउटपुट मिलेगा, क्योंकि आपके पास टाइम लिमिटेड है। हो सकता है कि आप वो टाइम, जैसे मैंने आपको नितिन सिंघानिया का केस दिया, हो सकता है कि अगर आप मान लो आपके पास जो लिमिटेड टाइम है, आप में उसमें जो है पाँच दिन एक्स्ट्रा होते हैं आपके पास, ठीक है। अगर आप वो पाँच दिन extra Nitin Singhania cover to cover पढ़ने में लगाते हो, मे बी आप एक क्वेश्चन सही कर सकते हो, right, and you can get two marks. But अगर आप वो पाँच दिन यू नो एंशिएंट, मिडीवल और art and culture रिवाइज करने में लगा सकते हो, तो एंशिएंट, मिडीवल और art and culture तीनों के अराउंड दस क्वेश्चन होते हैं। दस क्वेश्चन में से हो सकता है तीन या चार क्वेश्चन आपके एडिशनल सही हो जाएं, ठीक है, ड्यू टू बेटर रिविजन। तो याद रखो, जितना टाइम जहाँ पे दे रहे हो उसका क्या आउटपुट मिलेगा आपको एग्जाम में, ये हमेशा एक रूल होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे you know I expect again I expect कि आप जो है सेवन uh, पेजेस पढ़ोगे till fifty two, but do use your judgement. अगर कोई चीज़ आपको इंपॉर्टेंट नहीं लगे, बाय नाउ आई होप आप इतना जजमेंट आपका डेवलप हो गया होगा, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है क्या चीज़ नहीं, you will be able to differentiate. Newspaper and optional के टारगेट सेम रहते हैं। ऑप्शनल हमें दिसंबर एंड तक ख़त्म करना है, तो अगर आप पीछे चल रहे हो थोड़ा सा एफर्ट ज़्यादा डालो, ठीक है, कोशिश करो सैटरडे संडे इसको कंपनसेट करने का, ठीक है। And other suggestions remain the same. Daily answer writing अब भी, भी करो, दिसंबर तक करो। In fact see there realise this fact, देखो अभी आप डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करो, भले ही यू नो मेंस के मॉक टेस्ट नहीं दे रहे कोई परेशानी नहीं, बट अभी डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करके अपनी आंसर राइटिंग स्किल बिल्ड कर लो। What I mean by building answer writing skill ये है कि आपको पता चल जाए कि ये क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो पढ़ के उसको समझना कैसे है, उसको कैसे पार्ट्स में ब्रेक करना है, क्या स्टैंडर्ड वेज हैं इंट्रोडक्शन फॉर्म करने के, क्या तरीका है आपके बॉडी में जो है हम कैसे चीज़ों को प्रेजेंट कर सकते हैं, क्या क्या सब हेडिंग्स बना सकते हैं, किस तरीके से हम अपने फ्लो चार्ट्स यूज़ कर सकते हैं, कहाँ पे मैप्स यूज़ करना है, कहाँ पे डायग्राम्स यूज़ करना है, कंक्लूजन किस तरीके से फॉर्म हो सकता है, हर डायरेक्टिव वर्ड का क्या मतलब हो सकता है, ये सब चीज़ें आपको पता भी हो। और इन सब चीज़ों को पता होने के बाद आप एक अच्छा, एक decent, see I am not saying you could write a perfect answer, but आप एक गुड आंसर लिख सकते हो within the time limit and within the word limit. यानी टेन मार्कर आप जो है वन फिफ्टी वर्ड्स के अंदर विद इन सेवन मिनट्स जो है आप लिख लो, और जो है आपका फिफ्टीन मार्कर आप अराउंड टेन टू इलेवन मिनट्स में लिख लो within two fifty words. This is what you have to do. ये आपका टारगेट रहना चाहिए दिसंबर एंड तक।
कोशिश करिए कम से कम आठ घंटा now again see I keep repeating it but again the point is कि जो भी लोग सुन रहे होंगे एटलीस्ट उनके माइंड पे ये इंप्रेशन जाएगा। जो भी प्रोग्रेस होगा do mention it in the comments. कोई भी डाउट, कोई भी query, do ask us in the comments. अगर कोई सजेशन या फीडबैक है please do tell us in the comments. I know एक चीज़ जो है फीडबैक आया है कि थोड़ा सा पंक्चुअलिटी में इशू है, but trust me that will be rectified from now onwards. Okay, तो and lastly do subscribe to our channel Prepp IAS अगर अभी तक आपने नहीं किया है। और daily guidance जो प्रोग्राम है उसका एक टेलीग्राम ग्रुप भी है। Do register yourself with us for regular updates. And register करने के लिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल इन करिए और आपको जो है टेलीग्राम ग्रुप का इनवाइट लिंक मिल जाएगा। तो this is it for today. Thank you very much. See you again tomorrow.